अम्बेदकर भवन नवादा में दलित सेना नवादा इकाई के द्वारा मानन यस्वा रामविलास पास्वान को सर्वदलिय सभा कर दी गई श्रधानजली दलित सेना नवादा के द्वारा जिले के तमाम नेताओं ने नम आखों से उनके चित्र पर माल्यारपन करकी शोकसभा दलित सेना के जिला ध्यक्षप्रो डॉक्टर विष्णुदेव पास्वान ने बताया कि माननिय रामविलास पास्वान के जाने के बाद आज पूरा देश मातम मना रहा है पास्वान ने कहा कि रामविलास पास्वान पूरे देश में दलितों, आदिवासियों और अतिपिछडा के साथ वंचितों के महान नेता थे उनकी कमी हमेशा खलेगी इन्होंने रामविलास पास्वान को भारत रत्म दिये जाने की मांग सरकार सिकी है श्रधानजली सभा में जिले के तमाम पक्ष विपक्ष के नेताओं ने श्रधानजली दी जदियू के वरिष्ठ नेता मनुहर पास्वान ने कहा कि रामविलास पास्वान भारत के शोशितों वंचितों एवं दलितों के आवाज थे वे जब भी देश में वंचित समाज के लोगों पर जुल्म हुआ है तब बे भारत के ससद में उसका आवाज अत्याचार के खिलाफ बुलंदी के साथ हमेशा उठाते रहे अनुसूचित जाती के अत्याचार के खिलाफ सरकार को भी सक्त से सक्त कानून बनाने का दबाब बना प्रसाद जियोती, अयोध्य पासवान, राजकुमार पासवान, संजे पासवान, रोजपा प्रत्यासी बबलू सिंग, गोपी रविदास, धर्मदेव पासवान, दिनीश नात पासवान, वरुन पासवान, रहुल कुमार. हैं, मैं कहना चाता हूँ, हमारे समाज से नहीं, हर बन कि लोग कह रहे हैं, कि रामिलास पासवान जी को भारत रख मिलना चाहिए, मैं भी उनको कहता हूँ कि भारत रख मिलना चाहिए, हमारे एक साथी ने बताये थे, जिसलर से उस्ठकों में जो दिया जाता है कि उनकी पहाई हो, इनकी जीवनी जो है, इंटर से लेकर के बिये तक, मैटिक से लेकर न आज क्या है प्रोग्राम है आज हमारा प्रोग्राम जो है